नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, तुलसी तो सभी के घरों में होती है, लेकिन ये बात बहुत कम लोग जानते हैं कि तुलसी के नीचे यदि आप एक चीज बांध लेते हैं तो माता लक्ष्मी का ही नहीं बल्कि माता तुलसी का और भगवान विष्णु का भी आशीर्वाद आपको मिलता है। और ये बात हर कोई जानता है कि जिस किसी के ऊपर भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी और माँ तुलसी की असीम अनुकंपा हो, कृपा हो, आशीर्वाद हो, तो उसके घर में कभी भी धन धान्य की कमी नहीं होती है। धन, सुख, समृद्धि, पैसा, रुपया, गाड़ी, बंगला, हर प्रकार के सुख साधन उसके पास स्वतः ही होते हैं। जिस घर में तुलसी का पौधा होता है वहां पर कभी कष्ट नहीं आते हैं। इसीलिए दोस्तों, अगर आपके घर में तुलसी का पौधा लगा है तो ये आपके परिवार के लिए बहुत लाभकारी है। शास्त्रों की माने तो देवी तुलसी में देवी मां लक्ष्मी का वास होता है। नियमित रूप से तुलसी के पौधे की पूजा व सेवा करने से आपको लाभ अवश्य मिलता है। लेकिन इसी के साथ क्या आप जानते हैं कि मां तुलसी के पौधे के नीचे बांधने से मिलता है माता लक्ष्मी व मां तुलसी का आशीर्वाद। आपको वह सभी खुशियां मिल जाती हैं जिसके कि आप हकदार हैं। आगे की जानकारी देने से पहले आपको बता दें कि अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप अभी इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम हर रोज लाते रहते हैं ऐसे ही जबरदस्त वीडियोस जिनसे आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमय जीवन। दोस्तों, हमारे सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए हमें किसी न किसी भगवान की पूजा अर्चना तो करनी होती है, यानी कि भगवान से सीधा जुड़ाव हमारे लिए जरूरी है, क्योंकि जब हम भगवान से जुड़ जाते हैं, ईश्वर से जुड़ जाते हैं, तो ईश्वरीय दिव्य कृपा हम पर बरसने लगती है। भगवान से जुड़ने का सबसे सरल साधन है भगवान का नाम लेना। इसीलिए दोस्तों, ज्यादा से ज्यादा कमेंट बॉक्स में जय बजरंगबली, जय माता दी, जय मां लक्ष्मी, हर हर महादेव, कुछ ना कुछ भगवान का नाम अवश्य लिखें और ज्यादा से ज्यादा लोगों से लिखवाएं। आप वीडियो को शेयर करें ताकि और लोगों को भी इसका फायदा मिल सके और वे आपको दुआएं दें और साथ ही ज्यादा से ज्यादा भगवान का नाम लें। माता लक्ष्मी के लिए एक लाइक और एक शेयर तो बनता है दोस्तों, इसीलिए आप देरी किए बिना अभी लाइक करें वीडियो को और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, हिंदू धर्म ग्रंथ व शास्त्रों में तुलसी को देवी मां लक्ष्मी के स्वरूप के रूप में देखा जाता है और देवी मां लक्ष्मी की तरह ही इनकी पूजा अर्चना की जाती है व सेवा की जाती है। शास्त्रों के अनुसार जिस घर में तुलसी का पौधा हरा भरा रहता है वहां पर सुख, शांति और खुशहाली आती है। माना जाता है कि भगवान विष्णु के प्रसाद में या भोग में तुलसी का पत्ता होना अति आवश्यक है। इसीलिए दोस्तों, अगर आपके घर में भी माँ तुलसी है तो आपको तुलसी माँ के लिए लाल चुनरी अवश्य चढ़ानी चाहिए। जाने अनजाने लोग बहुत सी गलतियां कर देते हैं, अपने घर में तुलसी का पौधा तो लगा लेते हैं लेकिन उसके ऊपर लाल चुनरी नहीं डालते हैं, जिसकी वजह से उन्हें अपने सभी कार्यों का पूरा परिणाम नहीं मिलता है। दोस्तों, तुलसियों में बहुत सारी दिव्य शक्तियां विद्यमान है। जो लोग तुलसी विवाह कराते हैं उनके घर में सदैव ही सुख संपत्ति रहती है और ऐसे लोगों को स्वर्ग की प्राप्ति होती है। दोस्तों, यदि आपके घर में तुलसी है तो तुलसी के आसपास कड़वे बोल ना बोले, साथ ही वहां पर जूते चप्पल आदि बिल्कुल भी ना उतारे। इससे तुलसी माँ हो जाती है बेहद क्रोधित और आपको कभी भी शुभ फल तो मिलते ही नहीं है, बल्कि कभी ना कभी आपको अनिष्ट का सामना भी करना होता है। शास्त्रों की माने तो तुलसी के पौधे में कभी भी शिवलिंग या फिर गणेश की प्रतिमा नहीं रखनी चाहिए। और जिस भी जगह पर आपने तुलसी को लगाया है, गमले आदि में लगाया है, तो उसके साथ कभी अन्य किसी पौधे को ना लगाएं। अर्थात जहां पर भी आपके घर में तुलसी हो वहां पर आपको अन्य किसी चीजों के स्थान पर पूजनीय चीजों को ही रखना चाहिए। साथ ही साफ सफाई भी उसके आसपास बनी रहनी चाहिए। कहते हैं कि तुलसी के पास कपड़े भी नहीं सुखाने चाहिए। साथ ही प्रतिदिन भोग में इस्तेमाल करने के लिए तुलसी के पत्ते को नाखून की सहायता से नहीं तोड़ना चाहिए, इससे माता क्रोधित होती है। समय के अनुसार जब तुलसी से पत्ते सूख कर नीचे गिरने लगे तो उसे कूड़े में नहीं डालना चाहिए। इसे कहीं भी पानी में प्रवाहित कर दें या फिर किसी पेड़ के नीचे दबा दें। शास्त्रों में वर्णन मिलता है कि तुलसी की पूजा रविवार के दिन नहीं करनी चाहिए, वह उनका पत्ता भी नहीं तोड़ना चाहिए। तुलसी की पूजा सुबह व शाम करनी चाहिए और शाम के समय एक दीपक भी अवश्य जलाना चाहिए। तुलसी में दीपक जलाने से लोगों को करोड़ों पुण्य के बराबर फल मिलता है। वह अंततः व्यक्ति मोक्ष को प्राप्त करता है। दोस्तों, शास्त्रों में बताया गया है जो व्यक्ति माँ तुलसी के साथ साथ माता लक्ष्मी की कृपा भी प्राप्त करना चाहता है तो उसे तुलसी के पौधे के साथ साथ केले का पौधा भी अवश्य लगाना चाहिए। इसे सर्वश्रेष्ठ, उत्तम व मंगलकारी माना जाता है। इससे महालक्ष्मी के साथ साथ भगवान विष्णु की कृपा भी प्राप्त होती है। इससे महालक्ष्मी बहुत खुश होती है। दोस्तों, यदि आपके घर में माँ तुलसी का पौधा है तो उसके साथ साथ शालिग्राम को भी अवश्य रखें, वरना घोर अनर्थ आपको घेर सकता है। जिस घर में भी तुलसी के साथ साथ शालिग्राम को रखा जाता है वहां पर भगवान विष्णु के साथ साथ माता लक्ष्मी की कृपा भी बरसने लगती है। दोस्तों, कमेंट बॉक्स में जय माता दी, जय माँ लक्ष्मी, हर हर महादेव लिखना ना भूलें और वह वीडियो को पूरा अंत तक अवश्य देखें। इसके उपरांत दोस्तों, जिस किसी के घर में भी तुलसी का पौधा है वह एक लाल या पीले रंग के धागे से एक साबुत हल्दी की गांठ को माता लक्ष्मी के स्वरूपा माँ तुलसी के नीचे तले में बांध देता है, उसे घर में साक्षात माँ लक्ष्मी का वास हो जाता है। इस जन्म को तो छोड़िए, बल्कि पिछले जन्म के पाप भी नष्ट हो जाते हैं। हर प्रकार की सुख संपत्ति व सौभाग्य का वह व्यक्ति मालिक बन जाता है और धन में कमी भी कमी नहीं आती है। घर में कभी भी आपको ऐसा नहीं लगेगा कि धन की कोई कमी है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय बजरंगबली, जय माता दी, जय माँ लक्ष्मी, हर हर महादेव।